मैम मेरा सवाल सुप्रिया मैम से है कि मैम आप बार बार जो मोदी जी को ब्लेम करते रहते हैं तो आप लोग अपनी पार्टी पे कब ध्यान देंगे? अपनी पार्टी को कब बिल्डअप करेंगे? आप अपनी पार्टी को क्यों नहीं देखते कि वो अलग सा मोटिव लेके आए जिससे मोदी जी को लोग वोट ना देकर आपकी पार्टी को वोट दें? अब वो कब करेंगे?
देश के चुने हुए प्रधानमंत्री और लोकतंत्र में प्रधानमंत्री से और सरकार से सवाल पूछने का काम विपक्ष करती है। हम उनका नाम नहीं, हम हनुमान चालीसा नहीं
मैम मेरा भी सवाल आपसे है कि जो
पूछ लीजिए पूछ
पढ़ते मोदी जी की चालीसा की।
कि जो आपने बोला भारत जोड़ो यात्रा का सक्सेस का तो ठीक है जो राहुल राहुल जी ने जो लाल चौक पे वो झंडा फहराई है वो आप मोदी जी की सक्सेस मानती हैं या नहीं?
बिल्कुल भी नहीं, उसमें मोदी जी का क्या सक्सेस है?
अगला।
ये कैसा मूर्खता का सवाल है, मोदी जी का क्या सक्सेस है?
मैम मेरा क्वेश्चन आपसे है, अगर आप फॉरेन एजेंसीज में इतना बिलीव करते हो तो यूएस की एक ऑफिशियल रिपोर्ट आई थी जिसमें मोदी जी को वर्ल्ड का बेस्ट और मोस्ट पॉपुलर लीडर बोला गया था, तो आप वो मान के ये क्यों नहीं?
कौन सी ऑफिशियल रिपोर्ट थी? क्या नाम था?
मैम यूएस की गवर्नमेंट एक रिपोर्ट आई थी ma'am, I don't remember the name exactly.
कौन सी? किस किस department की? I don't think there was any report like that. ये आपने व्हाट्सएप पे पढ़ा हुआ ज्ञान है, ये व्हाट्सएप का।
अब मैं व्हाट्सएप नहीं, मैं विदेश की रिपोर्टें
ये
अभी बताती हूँ
कोट करता हूँ।
रिपोर्ट आई है
मैं,
अब सुनिए, अब व्हाट्सएप
मैम, तो मैम आप ये
मैं बताती हूँ आपको।
नहीं,
एक्सेप्ट क्यों नहीं कर लेते हो कि मोदी जी सबसे पॉपुलर और सबसे सक्सेसफुल लीडर और प्राइम मिनिस्टर रहे हैं?
देखिए अगर विदेश में छपी हर चीज के ऊपर जाँच होनी चाहिए। वोल्कर रिपोर्ट जिसने कहा कि सद्दाम हुसैन ने सीधे तेल के बदले पैसे दिए कांग्रेस पार्टी को, जिसके लिए नटवर सिंह को इस्तीफा देना पड़ा, उन्होंने अपनी किताब one life is not enough में लिखा है, जाके चेक कर लीजिएगा। और मैं हवा में नहीं बोल रहा हूँ, येवेगना एल्बर्टस जिन्होंने, हाँ मैं
अंजना जी, फिर अब मैं भी बोलूँगी इसके बाद, क्वेश्चन के
हाँ
विदेश, हाँ बोलिएगा बोलिएगा बोलिएगा, विदेश में छपी बातों पर तो इतना है कि आपका कार्यक्रम छोटा पड़ जाएगा।
पहले मैं भी बोलूँगी।
येवेगना एल्बर्टस केजीबी की पूर्व चीफ, उसने अपनी किताब स्टेट विद इन स्टेट जाके चेक करिएगा, उसमें मैं आरोप नहीं लगा रहा, सोनिया जी के बारे में पता नहीं क्या क्या लिखा, एजेंट थी वगैरह वगैरह वगैरह, वो सारी बात छोड़िए। और KGB and the world part two Mitrokhin's archive, Vasily Mitrokhin की किताब 2006 में, उसमें लिखा हुआ है कि कांग्रेस पार्टी को सीधे केजीबी से पैसा मिलता था 70 के दशक में। In conversation with a crow, जो एक सीआईए के रिटायर्ड ऑफिसर ने लिखी, उसने लिखा है कि लाल बहादुर शास्त्री जी की हत्या कैसे हुई थी उस पर। और जॉन केनेथ गैलब्रिथ की किताब एम्बेसडर्स हैंडबुक में उन्होंने क्या क्या लिखा नेहरू जी के बारे में, बोलना भी नहीं चाहता कि उन्होंने किस ढंग से लिखा है कि भारत के न्यूक्लियर मामले के ऊपर क्या हो रहा था। अगर आप और श्वाइजर्स इलस्ट्रेटेड नवंबर उन्नीस सौ इक्यानवे स्विट्जरलैंड की मैगजीन ने स्वर्गीय राजीव गांधी की फोटो के साथ लिखा कि उनका स्विस बैंक में अकाउंट है, 1.87 बिलियन स्विस फ्रैंक का अकाउंट है, जिसमें पहले नॉमिनी सोनिया जी थी और 18 साल का होने के बाद राहुल गांधी जी हो गए। अगर आप छपी छपाई बातों पे जाँच करवाना चाहते हैं विदेश में तो बताइए, फिर सबके ऊपर जाँच होनी चाहिए।
एक जवाब दे लीजिए फिर सवाल ले लीजिए।
निहायत ही घटिया, बहुत ही घटिया और शर्मनाक भाषण इन्होंने यहाँ पे दिया है। और बताती हूँ क्यों। पाँच बार की चुनी हुई सांसद को ये एजेंट बता रहे हैं। पाँच बार चुप रहिए आप, पाँच बार की चुनी हुई सांसद, मैं आपके साथ बीच में नहीं बोली थी, चुप रहिए अब थोड़ी देर, बोल लीजिए।
नहीं, मैं नहीं कह रहा हूँ, मैं नहीं कह रहा हूँ, मैंने बहुत कैविएट के साथ बोला, मैं नहीं बोला है, नहीं मैंने कैविएट के साथ बोला, मैं नहीं बता रहा हूँ।
पाँच बार की चुनी हुई सांसद पर, पाँच बार की चुनी हुई सांसद पर।
उस पर दावा करिए केजीबी पे जाके।
अरे अगर छपे छपाए पर ही यकीन करना है तो काहे बीबीसी की डॉक्यूमेंट्री से इतना घबरा कर ब्लॉक कर दिए?
हाँ फिर बीबीसी की डॉक्यूमेंट्री आ गई।
काहे बीबीसी की डॉक्यूमेंट्री से घबरा गए?
कहा विदेश की विदेशी हाथ।
काहे बीबीसी? भाई विदेश की बात आप कर रहे थे, विदेश की बात मैं भी कर रही हूँ। विदेश की एक डॉक्यूमेंट्री थी, यूट्यूब पर दिख रही थी, सब लोग डाउनलोड करके देख रहे थे, सक पका गए, सकते में आ गए, क्योंकि साहब कहते हैं what garbage, wrong question, don't ask, ऐसे बोल रहे थे। ये बात नहीं है, बात असल में ये है कि बीबीसी की डॉक्यूमेंट्री ने आपका कच्चा चिट्ठा खोल के रख दिया, जो इस एज के बच्चे शायद ना जानते हो, उतना ना समझते हो, लेकिन इनसे जो वरिष्ठ है वो जानते थे कि 2002 में क्या हुआ था।
हम्म।
एक बात मैं जरूर कहना चाहूँगी, यहाँ पर मुझसे किसी ने पूछा जम्मू कश्मीर की बात। कल जम्मू कश्मीर में प्रधानमंत्री भी दम्भ से अपना कुछ सीना ठोक रहे थे। पिछले पाँच साल में, और ये आंकड़े के साथ बोल रही हूँ, जम्मू कश्मीर में सात सौ इकसठ आतंकी हमले हुए हैं, एक सौ छियासी नागरिक मारे गए हैं और शहीद जवानों की संख्या तीन सौ छह है। और क्योंकि जवानों की बात हो रही है तो एक बात और कहूँगी, बीस जवानों की शहादत हुई थी गलवान में चीन के हाथों, और हमारी सरकार ने क्या किया, एप्पल में जाकर रेड कर रहे थे। अरे हमारी सरकार ने चीन के साथ व्यापार इतना बढ़ाया कि हमारा चीन का व्यापार घाटा सौ बिलियन डॉलर हो गया है।
ठीक
हम चीन से इतना सामान खरीद रहे हैं कि उनको पैसा दे रहे हैं, लो अपनी सेना को दो और उनसे अतिक्रमण कराओ।
ठीक है, आखिरी के तीन चार सवाल जल्दी।
चीन और Adani दो शब्द मोदी जी बोल नहीं सकते, ये मैं चैलेंज के साथ कह रही हूँ।
सर सर आप दोनों के लिए मेरा एक सवाल है। यहाँ बड़े पैमाने पर बात हो रही है, लेकिन जहाँ पे देश में छोटा तबका भी रहता है। सर मैं एक मीडिया का स्टूडेंट हूँ, उसके बिहाफ पे मैं एक सवाल पूछना चाहूँगा कि हम एक स्लम एरिया में गए और कुछ किन्नरों के घर भी गए। सर जब हम उनसे सवाल पूछा कि सरकार आपको सही तरीके से चीजें मुहैया करा पा रही है, तो मैम और सर उनका जवाब था कि हमारे पास खुद का राशन कार्ड भी नहीं है, और जो राशन कार्ड जिनके पास है वो जब हमने इंटरनेट के माध्यम से उसको सर्च किया तो वो झूठे राशन कार्ड थे। तो ऐसे में सरकार जो जनता की सरकार है, तो क्या वो जनता नहीं है? क्या किन्नर, क्या जो गरीब है वो जनता नहीं है? ये मेरा आपसे सवाल है।
मैम मेरा सवाल आपसे है। मैम भारत जोड़ो यात्रा की बात यहाँ पे हुई है मैम, पर मैम भारत क्या ये जोड़ेंगे?
नहीं, मुझे दिख नहीं रहा आपकी फ़ोटो।
कौन है ये, किसकी फोटो है?
मैम ये कन्हैया कुमार की फोटो है मैम, जो नारे देते हैं कि भारत तेरे टुकड़े होंगे हजार, इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। मैम ये जोड़ेंगे भारत?
मैं आपसे अब आपसे अब आपने जिस तर्क में मुझसे और जिस तर्क में पूछा, मैं आपसे भी पूछती हूँ।
Yes ma'am, yes ma'am.
आपको यह पता है कि अमित शाह जी से, फोन रख दो, आपको यह पता है अमित शाह जी से कहा गया टुकड़े टुकड़े गैंग।
Ma'am आप भी तो
अमित शाह जी ने सदन में कहा कि कोई टुकड़े टुकड़े गैंग नहीं, ऐसी कोई बात नहीं हुई थी। तो या तो अमित शाह झूठ बोल रहे हैं, या जो व्हाट्सएप पर और फेसबुक पर आपको दिखाया जा रहा है वो झूठा है। जहाँ पे पढ़ते हो उसमें थोड़ा और अध्ययन करो, माँ बाप का पैसा लग रहा है, व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी से पढ़
नहीं, वो अगली फोटो निकाली है उन्होंने, अगली फोटो निकाली,
मैम
के मत निकलो,
क्या है इस फोटो में?
रॉबर्ट वाड्रा, मैम ये जोड़ेंगे भारत?
व्हाट्सएप से पढ़ के मत निकलो। क्या?
मैम ये रॉबर्ट वाड्रा जोड़ेंगे भारत मैम, जो इतना करोड़ों का स्कैम करके बैठे देश में मैम।
अच्छा, नौ साल से, एक मिनट अंजना जी, अब माइक हटा लीजिए और थोड़ा मुझे बोलने दीजिए।
बैठ जाओ।
नौ साल से मोदी जी प्रधानमंत्री हैं देश के, नौ साल से स्कैम स्कैम कहा जाता था। अगर वाकई में कोई स्कैम हुआ था तो सिद्ध कर देते और सजा दिलवाते। नौ साल से ये झुंझुना इसलिए बजा रहे हैं क्योंकि आपके व्हाट्सएप पर ये कूड़ा जाता रहे और आप अपना अध्ययन करने के बजाय ये कूड़ा पूछते रहिए।
सर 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 मेरा सवाल आपसे है।
ये फैक्ट है, ये व्हाट्सएप का फैक्ट है।
हमसे पूछिए भाई।
सर अभी हाल ही में 136 चीनी कंपनियों को बैन किया गया और इसी साल चीन का ट्रेड भी है हम, हम इंडिया से और ज़्यादा बढ़ गया। एक तरफ आप कहते हैं कि आप चीन को आंख दिखाएंगे और दूसरी तरफ आप चीन से व्यापार भी कर रहे हैं।
ठीक, आखिरी आखिरी सवाल, जल्दी जल्दी, एक सेकंड प्लीज,
लाल आंख नहीं, लाल शर्ट पहन लेते हैं शी जिनपिंग से मिलने के लिए।
सर, सीता माता पे भी दाग लगा था जबकि वो पवित्र थी, फिर भी उन्हें अग्नि परीक्षा देकर साबित करना पड़ा था कि वो सही है।
कंक्लूडिंग रिमार्क्स।
तो क्या Adani को परीक्षा, अग्नि परीक्षा देकर साबित न करना चाहिए कि वो सही थे?
हाँ,
मोदी जी को, प्रधानमंत्री चुने हुए मोदी जी हैं।
मैम आपने अभी चाइना की बात की तो मैम मैं आपसे पूछना चाहूंगा कि कांग्रेस पार्टी और चाइना का एमओयू क्या था 2008 का, मैम वो बता दीजिए। और 2010 में मैम Adani साहब को जो ऑस्ट्रेलिया में माइंस मिली थी मैम, उससे पहले कौन दौरे पे गया था वो बता दीजिए।
अच्छी बात आपने पूछी, जो 2010 में माइन मिली थी, एक बिलियन डॉलर एसबीआई ने
मैं बतौर मीडिया छात्र
आखिरी सवाल, आखिरी सवाल, एक सेकंड प्लीज।
दिया था और हमारे विरोध के बावजूद वो एक बिलियन डॉलर कैंसिल करना पड़ा था, ये जान लो, पूरा पढ़ के आया करो।
सुप्रिया जी, गुस्सा नहीं, गुस्सा नहीं, बच्चे बच्चे हैं, सवाल पूछ रहे हैं। हाँ हाँ,
सुप्रिया मैम से मैं बतौर छात्र, मीडिया छात्र सवाल पूछना चाहूंगा, क्या राहुल गांधी Adani और हिंडनबर्ग रिपोर्ट के जरिए 2024 की तैयारी कर रहे हैं? क्या 2024 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को चुनौती दे पाएंगे?
इस शो के पहले हम लोग एक और, हाँ मैं बल, इस शो के पहले हम लोग एक और शो कर रहे थे, उसमें 25% भारत की जनता ने बेरोजगारी को, 25% ने महंगाई को, 6% ने कृषि को, 6% ने गरीबी को देखा है।
सिर्फ तीन तीन लाइन, टाइम खत्म हो गया। हाँ
65% लोग इन बड़े मुद्दों को लेकर असंतुष्ट हैं। 2024 का चुनाव उस पर होगा बनाम 6500 करोड़ के विज्ञापन के, जो 6500 करोड़ के विज्ञापन देकर प्रधानमंत्री मोदी जी हर जगह छाए हुए हैं और मोदी चालीसा पढ़ी जाती है, चुनाव उस पर होगा, असल मुद्दों वर्सेस विज्ञापनों पर।
ठीक है, मोदी नाम केवलम, BJP की यही कहानी।
जिस सर्वे की बात कर रहे हैं उसमें मोदी जी को बासठ परसेंट लोग चाहते थे कि प्रधानमंत्री बने और राहुल जी को चौदह परसेंट लोग चाहते थे।
नहीं, डाउन हो गया, अभी चौवन हो गया वैसे।
अच्छा, फिर भी राहुल गांधी जी चौदह से कितने बढ़े हैं बता दीजिएगा। तो खैर मेरा यह कहना है, देखिए अंतर क्या है इस देश में।
नहीं नहीं, आपको सोचा मैं बता दूं, आपको सोचा मैं बता दूं, आपको सोचा मैं बता दूं।
चुनाव इसके बारे में होगा, एक तरफ वो नेता जिसने जीवन के प्रारंभ से, शैशव काल से देश के लिए काम करने का व्रत लिया और पिछले आठ सालों से उसने दुनिया के सामने दिखाया, स्वप्न अर्पित प्रश्न अर्पित आयु का क्षण क्षण समर्पित, चाहता हूं देश की धरती तुझे कुछ और भी दूं। और दूसरी तरफ वो होंगे जिनको परिवार में तमाम इशरतों इनामात विरासत में मिले और जलवाए जलाल के साथ वो चले।
देश की जगह Adani लगा दीजिए। चाहता हूं Adani तुझे कुछ और भी दूं, चाहता हूं Adani तुझे कुछ और भी दूं।
सुप्रिया जी, सुप्रिया, सुप्रिया, सुप्रिया जी प्लीज प्लीज,
दो नंबर तक ही पहुंचा पाए बेचारे, नंबर वन तक पहुंचाने की बात थी।
अच्छा, एक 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 देखिए, अन्यथा मैं सिर्फ इनके लिए नहीं कह रहा हूं।
आपके बीच में उन्होंने नहीं बोला, जल्दी खत्म कीजिए।
मोदी जी चाहते हैं दो हज़ार सैंतालीस में भारत विकसित राष्ट्र और हमारी अर्थव्यवस्था विश्व में नंबर वन हो जाए। ईमानदारी से पूछिएगा, जितने विपक्षी दल हैं, इनके नहीं, वो क्या चाहते हैं? मेरे परिवार की अर्थव्यवस्था कैसे नंबर वन हो जाए। कौन चाहता है कि भारत की अर्थव्यवस्था नंबर वन हो जाए? बस अंतर काफी है।
अंजना जी, अंजना जी एक मिनट, नहीं नहीं अंजना जी, अंजना जी नहीं, this is wrong.
चलिए, इसी के साथ आप सभी का बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए। देश दुनिया की बाकी खबरों के लिए आप देखते रहिए aaj tak.